ओम शांति। आज की मुरली में बाबा ने सबसे पहले आकर हमको ये बताया कि देखो आप सब जितने भी बाबा के बच्चे हैं, पूरे विश्व में जितने भी ब्राह्मण बच्चे हैं, उन सब की एक मत है। अब वो एक मत क्या है, एक मत कहो या एक सोच क्या है, वो एक मत है कि अपने को आत्मा समझो और निराकार शिव बाबा को याद करो। और फिर उससे फायदा क्या होगा, तो बाबा ने कहा उससे आपके अंदर जो पांच भूत हैं वो निकल जाएंगे। अब पूरे विश्व में जितने भी बाबा के बच्चे हैं, अगर हम उनसे पूछेंगे कि आप अपने आप को क्या समझते हो, तो पूरे विश्व के बच्चे यही कहेंगे कि हम अपने को आत्मा समझते हैं। अब दूसरा जो बाबा ने कहा कि बाप को याद करना, तो अगर किसी भी बीके से पूछेंगे आप किसको याद करते हो, आपका भगवान कौन है, तो सभी कहेंगे कि हमारा भगवान एक निराकार शिव है। और उससे हमें क्या प्राप्ति होगी, वो भी हम सब एक ही बात बोलेंगे कि हमारे अंदर से पांच भूत निकल जाएंगे। लेकिन भक्ति में ऐसा नहीं था, भक्ति में एक मत नहीं थी। कोई अपने आप को मनुष्य समझता, कोई कहता ईश्वर सर्वव्यापी है, तू भी भगवान मैं भी भगवान, और हर एक कोई कृष्ण को याद कर रहा, कोई राम को याद कर रहा, कोई हनुमान को याद कर रहा। तो एक मत तो नहीं हुई, और प्राप्ति भी सबकी अलग-अलग, किसी को शक्ति, किसी को मनोकामना। तो ये बाबा ने जो बात कही कि एक मत, तो वो उस भाव से बाबा ने कहा कि पूरे विश्व में जितने भी बाबा के बच्चे हैं सब एक मत पर हैं। फिर बाबा ने पांच भूतों का नाम भी लिया कि बाबा ने कहा देखो आत्मा में जो भूत हैं उनके नाम भी हैं, देह अभिमान, काम, क्रोध, लोभ, मोह, अहंकार, है ना। तो ये भूतों को हमें भगाना है बाबा की याद से। फिर बाबा ने कहा उसमें बाबा ने हमको कई युक्तियां दी हैं। तो एक युक्ति बाबा ने कहा कि ज्ञान ड्रामा का चक्र, बाबा ने कहा ज्ञान का चक्र जितना बुद्धि में फिरेगा उससे क्या होगा। जैसे भक्ति में दिखाया कि सुदर्शन चक्र फहराया तो असुरों के गले कट गए। तो या आज बाबा ने यही कहा कि आपकी बुद्धि में चौरासी का चक्र घूमना चाहिए। अब चौरासी लाख का चक्र तो बाबा ने कहा घूम नहीं सकता, तो चौरासी का चक्र जब हमारी बुद्धि में घूमता है, जिसको ज्ञान चक्र सुदर्शन चक्र कहा जाता, तो बाबा कहता वो भी आपको मदद करता इन भूतों को भगाने में।
फिर बाबा ने स्वीट साइलेंस होम की बात करी। बाबा ने कहा एक तो स्वीट साइलेंस होम है मूल वतन, जहां हम आत्माएं रेस्ट करती हैं, आत्मा को रेस्ट मिलता ना। फिर बाबा ने कहा एक स्थूल स्वीट होम है ना, हमारा स्थूल स्वीट होम अभी कौन सा है? मधुबन ना। इसलिए आप मधुबन जाते हैं तो वहां पर आप पांडव भवन में देखते होंगे, वहां स्वीट होम लिखा होता है, आओ बच्चे। तो सभी ब्राह्मणों का स्थूल स्वीट होम जो है वो मधुबन है। इसलिए कई बार बाबा कहता है कि मधुबन घर है सभी ब्राह्मणों का, और जहां जहां पर हम बैठे हैं वो हमारा सेवा स्थान है। फिर बाबा ने आज रात्रि का अर्थ भी बताया कि बाबा ने कहा देखो शिव की रात्रि मनाते हैं, कृष्ण की रात्रि मनाते हैं, राम की रात्रि नहीं मनाते ना। अब इसका क्या अर्थ है, ये हम सब जानते हैं। शिव बाबा कौन सी रात्रि में आते हैं? बेहद की रात्रि में, जब कलयुग का अंत है और सतयुग का आदि है, जिसको संगम युग कहते हैं। और श्री कृष्ण का जन्म भी जो है कलयुग के अंत और सतयुग की बिगनिंग में होता है, अर्थात कलयुग से जुड़ा हुआ है। तो इसलिए बाबा ने कहा दोनों का संबंध है, इसलिए दोनों का रात्रि में दिखाया है, क्योंकि राम तो त्रेता में आते हैं तो इतना संबंध नहीं, तो इसलिए उनका रात्रि में नहीं दिखाया है। तो बाबा ने रात्रि का अर्थ भी बताया कि रात्रि कौन सी, रात्रि अर्थात दुख। तो इसलिए जब दुख होता है तब भगवान को पुकारते हैं। सुख को दिन, रात्रि को दुख, रात्रि को अंधेरा दुख कहा जाता। तो ये भी जैसे बाबा ने आज इसका भी स्पष्टीकरण करा। फिर बाबा ने कहा कि देखो ये ड्रामा बड़ा एक्यूरेट बना हुआ है। अब एक्यूरेसी को बाबा ने सेकंड बाय सेकंड जो सीन घट रहा है वो इतना एक्यूरेट है। बाबा ने कहा कि जैसे यहाँ पर जो आत्मा शरीर छोड़ती है तो उसका दूसरा शरीर तैयार है, अब उसको उस शरीर में प्रवेश करना है उस सेकंड। तो नेचुरली यहाँ से आत्मा एक्यूरेट टाइम पर निकलेगी तभी तो एक्यूरेट टाइम पर दूसरे शरीर में प्रवेश करेगी, क्योंकि ये ड्रामा है, वहां पर उसको जीव आत्मा बनकर पाठ बजाना है। तो बाबा ने कहा ये बड़ा एक्यूरेट है, इसलिए बाबा भी अपने एक्यूरेट टाइम पर आता है, सेकंड भी ऊपर नीचे नहीं हो सकती। तो बाबा ने कहा इस ड्रामा में कहीं भी इनएक्यूरेसी नहीं है। फिर बाबा ने सर्वव्यापी की भी आज बात करी, तो बाबा ने कहा देखो ज्यादातर ये मान्यता है कि ईश्वर सर्वव्यापी है। अब बाबा ने कहा सर्वव्यापी का अर्थ क्या है? तो बाबा ने कहा कि सर्व के अंदर कौन व्यापक है? हम सब जानते हैं हम सबके अंदर आत्मा व्यापक है, आत्मा की प्रवेशता है, आत्मा विराजमान है। हम सबके अंदर कोई परमात्मा तो विराजमान नहीं है। तो बाबा ने कहा एक तो सर्वव्यापी माना सर्व के अंदर आत्मा विराजमान है। दूसरा बाबा ने कहा कि आत्मा के अंदर वर्तमान समय अवगुण, विकार, रावण, बुराइयां सर्वव्यापी हैं। हर एक आत्मा के अंदर कोई ना कोई बुराई है। तो ये भी जैसे बाबा ने सर्वव्यापी का अर्थ क्लियर करा। फिर बाबा ने पाप की भी बात करी कि बाबा ने कहा हर एक समझता है पाप तो किए हैं, अब पाप जो करे हैं उन पापों से मुक्त तो होना है। ऐसा तो नहीं पाप करे हैं तो अब हम पाप करते ही रहे करते ही रहे, उसका भी तो अंत होगा ना। तो बाबा ने कहा अब क्या करना है, हमको पाप आत्मा से पुण्य आत्मा बनना है। तो जब हम पुण्य आत्मा बनेंगे तभी तो नई दुनिया में जाएंगे, पाप आत्मा नई दुनिया में तो नहीं जा सकती। तो ये भी जैसे बाबा ने कहा कि तुमको पुण्य आत्मा, पाप आत्मा भी बने हो और पुण्य आत्मा भी बनना ही है। फिर बाबा ने तीन संबंधों की बात करी कि जो लौकिक हमारी जीवन होती है उस जीवन में भी तीन संबंध मुख्य होते हैं। एक संबंध बाप का, फिर टीचर का और सतगुरु का। बाप से वर्षा मिलता है ना, फिर उसके बाद पाँच साल का बच्चा होता है तो स्कूल जाता है, फिर उसका योग स्कूल में टीचर से लगता है, फिर वानप्रस्थ अवस्था में गुरु करता है। तो बाबा ने कहा लेकिन वर्तमान समय बाबा हमारा बाप, टीचर, गुरु तीनों ही एक साथ है, है ना। इसलिए बाबा ने कहा ये कोई कॉमन योग नहीं है, ये थोड़ा अनकॉमन योग है, इसको सहज योग कहा जाता है। फिर बाबा ने सन्यासियों को भी आज याद किया, तो बाबा ने कहा देखो एक समय था बड़े सतो प्रधान संन्यासी थे, है ना, जो कंदमूल खाते थे, जंगलों में रहते थे, सब कुछ छोड़कर चले जाते थे, बड़े सतो प्रधान संन्यासी थे, तो उनमें ताकत भी थी। लेकिन बाबा ने कहा आज तो संन्यासी भी कोई सतो प्रधान नहीं रहे हैं, जैसे बाबा कहता है शहरों में आ गए हैं, तो वो सन्यास में भी अब वो ताकत तो, जैसे भक्ति में ताकत नहीं रही, ऐसे बाबा ने कहा अब सन्यास में भी वो ताकत नहीं रही। फिर बाबा ने आज मन मनाभव के महामंत्र को भी याद किया, तो बाबा ने कहा ये सबसे बड़ा महामंत्र है।
कैसे ये महामंत्र है? क्योंकि बाबा हम सब जानते हैं इस महामंत्र को ही जब हम धारण करते हैं तभी हम सर्व पापों से मुक्त होते हैं। अब मन मना भव क्या है ये सब हम हम सब जानते ही हैं कि मन मना भव अर्थात मन को एक ईश्वर में लगाना। तो बाबा ने कहा यही सबसे बड़ा महामंत्र है। फिर बाबा ने कहा देखो ड्रामा कैसा भी चलता है, सतयुग गया, त्रेता युग गया, हर युग आते हैं चले जाते हैं, है ना। द्वापर भी गया तो अब कलयुग भी चला जाएगा, फिर संगम युग है, ये भी हम देख रहे हैं। अब धीरे धीरे संगम युग भी हमारा है ना समीपता के बहुत ही हम करीब है। तो समय, जैसे बाबा कहते हैं ना कि समय परिवर्तनशील है, समय किसी के लिए रुकता नहीं है। या हम दूसरी भाषाओं में ये भी कहते हैं हर दिन होत ना एक समान, या हम कहते हैं जब सुख नहीं रहा तो दुख भी कैसे रहेगा। तो समय जाता रहता है, आता रहता है, जिसको बाबा ने कहा ये चक्र है कि चक्र में सतयुग, त्रेता, द्वापर, कलयुग, संगम युग, फिर हम घर जाएंगे, फिर सतयुग। तो ये बाबा ने कहा ये एक खेल है सुख दुख का, जिसको बाबा कहता है ये खेल है, इसको खेल समझकर चलो। आज के वरदान में बाबा ने स्वचिंतन या स्वचिंतक की भी एक परिभाषा बताई कि अभी तक हम ये समझते कि केवल ज्ञान का मनन चिंतन करना ही स्वचिंतन है, लेकिन आज बाबा ने कहा नहीं, स्वचिंतन अर्थात एक और बाबा ने कहा कि वो तो है, लेकिन साथ साथ स्वचिंतन अर्थात कि अपनी सूक्ष्म कमी कमजोरियों का को भी एनालाइज करना, उसका चिंतन करना और उनको मिटाना, उनको परिवर्तन करना। तो बाबा ने कहा ये जो आप, इसके भी मार्क्स हैं। ये बहुत अच्छी बात बाबा ने कही कि जैसे हम अपनी कमजोरियों को एनालाइज करके उसको मिटाते हैं, तो बाबा ने कहा फाइनल में आपको उसके मार्क्स मिलेंगे। फिर आज के स्लोगन में बाबा ने मैंपन को कैसे ख़त्म करें उसकी बहुत सहज युक्ति बताई। तो बाबा ने कहा सदा ये याद रखो कि करण करावनहार बाबा है, तो क्या होगा, मैंपन का अभिमान खत्म हो जाएगा। मैं थोड़ी ना कर रही हूँ, करण करा, क्योंकि बाबा कई बार कहता है बैकबोन बाबा है, तो करण करावनहार बाबा है, सब कुछ बाबा ही कराता है। तो ये आज का बहुत सुंदर स्लोगन था। और आज की मुरली से हम यही प्रेरणाएं लें कि एक तो जो बाबा ने कहा कि ड्रामा एक्यूरेट है, तो ड्रामा की एक्यूरेसी में कभी संशय ना लाए कि ये कैसे, बाबा ने कहा इसमें कोई भी इनएक्यूरेसी नहीं है। तो ड्रामा को हम अपने अंदर और पक्का करें।
फिर दूसरा जो बाबा ने एक बहुत अच्छी बात कही कि कोई भी समय रुकता नहीं है, सब समय परिवर्तनशील है। तो कुछ भी हमारे जीवन में घटनाएं घट रही हैं वो सदा नहीं है ना, सदैव रहने वाली नहीं है, वो भी चली जाएंगी ना। तो ये जैसे हम आज की मुरली से लें। फिर उसके बाद जो बाबा ने शुरू में एक मत की बात कही और पांच भूतों की बात कही, उनके नाम लिए, तो हम ये लक्ष्य रखें कि हमें एक मत होकर बाबा की याद से अपने अंदर के पांच भूतों को निकालना है, उनको विदाई देनी है, तभी हम नई दुनिया में जाएंगे पुण्य आत्मा बनके। तो ये जैसे हमें अपने ऊपर स्व पुरुषार्थ में अटेंशन देना है। और बाबा ने जो सर्वव्यापी का ज्ञान दिया कि सर्व के अंदर आत्मा व्यापक है ना कि परमात्मा, तो इसको भी हमें जन जन तक संदेश देने में, सेवा में इस पॉइंट को अंडरलाइन करना है। और आज की मुरली का जो वरदान था कि सूक्ष्म कमजोरियों को एनालाइज करें और उसको परिवर्तन करके मार्क्स इकट्ठे करें, ये भी हम आज की मुरली से प्रेरणा लें। और स्लोगन में जो बाबा ने देह अभिमान को ख़त्म करने की युक्ति बताई कि बाबा करण करावनहार है, तो ये भी आज की मुरली से हम प्रेरणा लें कि हम सारा दिन कुछ भी कर्म करें, लेकिन हमारी बुद्धि में ये स्पष्ट हो, ये पक्का हो कि करण करावनहार बाबा है। ओम शांति।